नमस्कार साथियों, हम MHD01 के पाठ्यक्रम में शामिल किए गए surdas जी के भ्रमर गीत के पदों की व्याख्या कर रहे थे। पिछले वीडियो में हमने कुल पाँच पदों की व्याख्या की थी और भ्रमर गीत से कुल दस पदों की व्याख्या आपकी परीक्षा में पूछी जाती है। तो बाकी के जो पाँच पद रह गए थे उनकी व्याख्या आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। भ्रमर गीत surdas जी की सूर सागर पुस्तक से लिया गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। भ्रमर गीत में गोपियां उद्धव जी पर व्यंग करती हैं। उद्धव जी योग साधना की बातें गोपियों को सिखाते हैं। भगवान श्री कृष्ण का संदेश लेकर आते हैं कि तुम अपना पूरा जीवन भगवान श्री कृष्ण की यादों में क्यों बिता रही हो। भगवान श्री कृष्ण मथुरा चले गए हैं, अब वापस नहीं आएंगे। आपको भी अपने जीवन में आगे बढ़ जाना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण भी अपने जीवन में आगे बढ़ गए हैं। आपको निर्गुण ब्रह्मा की आराधना करनी चाहिए, ज्ञान की बातें सीखनी चाहिए, ज्ञान की बातें समझनी चाहिए। उद्धव यहाँ पर निर्गुण भक्ति का संदेश देने के लिए आए हैं और बहुत सारे तरीके से गोपियों को समझाने का प्रयास करते हैं। उद्धव जी को अपनी योग साधना की बातों पर, योग साधना के ज्ञान पर बहुत अहम हो जाता है। वो गोपियों को समझाने का प्रयास करते हैं और अपने मन में कहीं ना कहीं सोचते हैं कि गोपियाँ भोली भाली हैं, सीधी हैं, अनपढ़ हैं, उनको इतना ज्ञान कहाँ पर है। अगर मैं उनको अपनी ज्ञान की बातें समझाऊंगा तो वो आसानी से समझ जाएंगी और मेरी बातें मान लेंगी। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत होता है। जैसा उद्धव जी सोच कर जाते हैं वैसा वहाँ पर जाकर बिल्कुल भी नहीं होता। और अंत में उद्धव जी को गोपियों से संवाद करने के बाद एहसास होता है कि जिनको मैं भोली भाली अनपढ़ गोपियाँ मान रहा था वो तो बहुत बड़ी ज्ञानी है। गोपियाँ बहुत चतुर हैं, समझदार हैं, ज्ञानी हैं। जिस ज्ञान को मैं भी प्राप्त नहीं कर पाया, भगवान श्री कृष्ण के चरणों में रहते हुए इतने दिनों तक मैं नहीं समझ पाया, वो गोपियाँ इतनी भली भांति समझ रही हैं। और यहाँ पर गोपियाँ सगुण भक्ति का समर्थन करती है। उनको लगता है कि भगवान श्री कृष्ण की जो मूर्त है वो हमारे मन में बसी हुई है। भगवान श्री कृष्ण की मूर्त को हमने अपने मन में बसा लिया है, हमारे अंतिम सांस तक वो मूर्त हमारे मन से कोई नहीं निकाल सकता। हमें निर्गुण ईश्वर की साधना करने की आवश्यकता नहीं है। निर्गुण कौन है, कैसा है, कहाँ से आया है? गोपियों का मानना है कि जिसको आज तक हमने देखा ही नहीं है, जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है कौन है, क्या है, जिसका कोई आकार प्रकार ही नहीं है, उसकी साधना हम कैसे कर सकते हैं? हमारा मन उसकी साधना में कैसे लग सकता है? हमने तो बचपन से ही भगवान श्री कृष्ण की मोहनी मूर्त को देखा है, उनकी बाल लीलाओं को देखा है, उनके प्रेम में हम अनुरक्त हैं और ये जो प्रेम है वो हमारी संपत्ति है, हमारा सच्चा सुख है, इसको कोई हमसे छीन नहीं सकता। तो ये बहुत सारी बातें यहाँ पर गोपियाँ उद्धव को समझाने का प्रयास करती हैं। हालांकि उद्धव गोपियों को समझाने के लिए आते हैं, लेकिन अंत में गोपियाँ ही उद्धव को हैरान कर देती हैं और अपनी वाकपटुता से, अपनी चतुराई से किस तरीके से उनका अहंकार भी दूर कर देती हैं। यहाँ पर आप पद देख सकते हैं, बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण पद है। निर्गुण पंथ की अनुपयोगिता, कि निर्गुण भक्ति जो है वो गोपियों के लिए अनुपयोगी है, किसी काम की नहीं है, बेकार की वस्तु है, फटकन के समान। निर्गुण भक्ति गोपियों के लिए फटकन के समान है, निरर्थक है, उसका कोई मोल नहीं है। और भगवान श्री कृष्ण की भक्ति जो है वो उनकी अमूल्य वस्तु है, सोने के समान है। पिछले पद में भी हमने देखा था।
यहाँ पर राग सारंग की जानकारी दी गई है। ये जो पद है वो राग सारंग में लिखा गया है। यहाँ पर गोपियाँ उद्धव की बहुत सारी योग साधना की बातें सुनने के बाद अब उद्धव के ऊपर कटाक्ष करते हुए कहती है, हंसते हुए कहती है, उपहास करते हुए कहती है, निर्गुण कौन देश को बासी। हे उद्धव, हमें बताओ, इतनी देर से तुम हमें योग साधना की बातें समझा रहे हो, निर्गुण ब्रह्मा की आराधना करने की बातें बता रहे हो, अपने जीवन में आगे बढ़ने की बात कर रहे हो, भगवान श्री कृष्ण को भुला देने की बात कर रहे हो, तुम ये तो बताओ, निर्गुण कौन देश को बासी? जो निर्गुण ब्रह्मा जिसके बारे में तुम हमें ज्ञान दे रहे हो, जिसके बारे में तुम संदेश लेकर आए हो, और भगवान श्री कृष्ण ने ये संदेश तुम्हें देकर भेजा है, हम तो इस बात से दुखी हैं, हम तुमसे नाराज नहीं हैं, हम तो भगवान श्री कृष्ण से नाराज हैं। वो वादा करके गए थे कि वो हमसे वापस मिलने आएंगे और अभी तक वो वापस मिलने नहीं आए हैं। हे उद्धव, हमें ये बताओ, निर्गुण, जो निर्गुण ईश्वर है, कौन देश को वासी, कौन देश को बासी, वो कौन से देश का निवासी है, कहाँ पर रहता है, उसका अता पता क्या है, हमें तो उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। और जिसको हम जानते नहीं हैं, जो अनजान होते हैं, उनके बारे में हम कैसे अपने मन को लगा सकते हैं। और यहाँ पर वास्तविक जीवन से जोड़कर भी हम देख सकते हैं। अगर मान लीजिए मेरे सामने छः की संख्या लिखी हुई है, सिक्स अंक लिखा हुआ है, अगर मैं अपने तरफ से देखती हूँ, अपने दृष्टिकोण से देखती हूँ, मेरे लिए वो छः है। सामने कोई बंदा खड़ा है, वो अपने दृष्टिकोण से देखता है, उसके लिए वही छः जो संख्या है वो नौ बन जाती है। और ये बहुत ही आसान सा उदाहरण है जो बहुत बार हमने देखा और सुना है। तो हर किसी का अपना दृष्टिकोण होता है, देखने का नज़रिया होता है। तो गोपियाँ यहाँ सगुण भक्ति करना चाहती हैं और यहाँ पर उद्धव जी जो हैं वो उनको निर्गुण भक्ति का पाठ पढ़ा रहे हैं। तो दोनों का ही जो तरीका है वो अलग है, दोनों का अपना अपना सोचने का तरीका है। अपने वास्तविक जीवन में भी जब हम दूसरों को अपना नज़रिया थोपने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, विवाद होता है। इसीलिए सगुण भक्ति भी अच्छी है और निर्गुण भक्ति भी अच्छी है। जिसको जिसमें जिसको जिस तरीके से ईश्वर को प्राप्त करना है वो प्राप्त कर सकता है, क्योंकि ईश्वर तो एक ही है। सगुण भक्ति के उपासक भी मानते हैं कि अंतिम सत्य क्या है, ईश्वर एक है, और निर्गुण भक्ति के उपासक भी मानते हैं कि अंतिम सत्य क्या है, ईश्वर है। दोनों का उद्देश्य एक ही है, मार्ग अलग-अलग है। तो यहाँ पर उद्धव जी है वो अपने हिसाब से सही हैं, गोपियाँ हैं अपने हिसाब से सही हैं, लेकिन गलती कहाँ पर है कि उद्धव जी अपनी बातों को गोपियों पर थोपने का प्रयास कर रहे हैं, वो गोपियों की बातें समझने का प्रयास नहीं कर रहे। गोपियाँ कहती हैं कि हमारे लिए तो भगवान श्री कृष्ण की मूरत हमारे मन में बसी हुई है, उसको हम किसी भी कीमत पर नहीं निकाल सकते, हम सगुण भक्ति करना चाहते हैं और आप हमें निर्गुण भक्ति का पाठ पढ़ा रहे हो। तो दो सवाल आपसे भी पूछ लेते हैं। उपहास करते हुए, कटाक्ष करते हुए कहती हैं, निर्गुण कौन देश को बासी, कि जो तुम्हारा निर्गुण ईश्वर है, निर्गुण ब्रह्मा है, जिसकी ज्ञान की बातें आप हमें समझाने आए हो, वो कौन से देश में रहता है, उसका देश क्या है, कहाँ का निवासी है। मधुकर, मधुकर यहाँ किसके लिए संबोधन है, उद्धव के लिए। भंवरे के माध्यम से उद्धव को यहाँ पर संबोधित करती हैं, हे उद्धव, हे मधुकर, हंसी समुझाए, कि आप हमसे नाराज नहीं हो, हमारी पूरी संवेदना आपके साथ है। हंसी हंसी समुझाए, हंसते हुए समझाओ, नाराज नहीं होना हमारी बातों से।
सोहो दे बूझती सांच, सोहो दे यानी कि शपथ लेते हैं, हम कसम खाते हैं, शपथ लेते हैं। बूझती सांच, सांच यानी कि सच्ची में हम पूछना चाहते हैं, सच में हम जानना चाहते हैं कि तुम्हारा जो निर्गुण ईश्वर है वो कहाँ पर रहता है, उसका रूप आकार प्रकार क्या है, वो किस रंग का है, उनको क्या अच्छा लगता है। न हासी, अब हम उपहास नहीं कर रहे हैं, हम हंसी मजाक नहीं कर रहे हैं। को है जनक, जनक यानी कि पिता, तुम्हारे निर्गुण ईश्वर का जनक कौन है? हमारे कान्हा का जनक कौन है हमें पता है। नंद बाबा यशोदा मैया उनके माता पिता हैं, हमारे बीच में वो पला है, बड़ा हुआ है, उनकी बाल उनकी बाल लीलाएं हमने देखी हैं, उनको माखन खाना बहुत पसंद है, उनको बाल ग्वालों के साथ खेलना बहुत पसंद है, उनको माखन की मटकियाँ तोड़ना बहुत पसंद है, गोपियों को सताना बहुत पसंद है। हम सब कुछ जानते हैं कान्हा के बारे में, लेकिन जो आपका निर्गुण ब्रह्मा है, को है जनक, उनका पिता कौन है? जननी को कहियत, और जननी यानी कि माता, और कौन उनकी माता है आप हमें बताओ। कौन नारी, अगर आपके निर्गुण ब्रह्मा पुरुष हैं तो उनकी पत्नी कौन है? को दासी, और अगर वो राजा के समान वैभवशाली हैं, अगर उनका राजकाज है तो उनके सेवक सेविकाएं कौन है, उनके नौकर कौन है, उनकी दासियां कौन है? कैसो बरन, बरन यानी कि रंग, हमारे जो श्याम हैं वो तो श्याम रंग के हैं, कहना तो श्याम रंग के हैं। आपके जो ईश्वर हैं, निर्गुण ईश्वर हैं, उनका रंग कैसा है, काले हैं, गोरे हैं। भेष है, कैसी वेशभूषा पहनते हैं, कान्हा कैसे कपड़े पहनते हैं हमें पता है, उनकी वेशभूषा के बारे में हमें पूरी जानकारी है। कैसो के ही रसे, रसे यानी कि किस बात को वो पसंद करते हैं, किस में वो रुचि लेते हैं, किस में वो रस लेते हैं, कौन सी चीज़ उनको पसंद है, कौन सी चीज़ उनको पसंद नहीं है, किससे वो प्रेम करते हैं। रसे में अभिलाषी, और किसकी उनको अभिलाषा है, किनकी उनको इच्छा रहती है, क्या उनको पसंद है। पावेगो पुनि कियो अपनो जोरे, कहेगो गासी। गासी क्या होता है? छल कपट पूर्वक। अगर आप हमें छल कपट पूर्वक जानकारी देने का प्रयास करेंगे, हमें गलत बात बताने का प्रयास करेंगे, पावेगो पुनि कियो अपनो जोरे, जो आप हमारे साथ करोगे, यदि छल कपट करोगे, गलत जानकारी देने का प्रयास करोगे, तो उसका जो फल है आपको मिल जाएगा, उसका जो परिणाम है एक ना एक दिन आपको मिल जाएगा। इसलिए हमसे सच्ची सच्ची बात कहना, सही जानकारी हमें देना, हमसे छल कपट नहीं करना। सुनत मौन हवे रहियो ठगियो सो सूर। surdas जी कहते हैं ये सारी बातें सुन के, गोपियों की सारे कटाक्ष सुन के, ये सारी चतुराई की बातें सुनकर, सुनत मौन हवे, सुनकर मौन हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, हक्के बक्के रह जाते हैं। रहियो ठगियो सो, ऐसे लगता है जैसे गोपियों ने उनको ठग लिया है, जैसे वाद विवाद में उनको परास्त कर दिया है। किम कर्तव्य विमूढ़ हो जाते हैं, उनको ज्ञान ही नहीं होता अब मुझे क्या करना चाहिए। जो योजना बनाकर आए थे, जो बातें मन में सोच के आए थे कि गोपियों से इस तरह से मैं बात करूँगा, इस तरह से उनको समझाने का प्रयास करूँगा, वो सारी योजना तो यहाँ पर विफल हो जाती है। सबे मति नासी, नासी यानी कि नष्ट होना, मति यानी कि बुद्धि, और पूरी बुद्धि जो ज्ञान है वो सारा का सारा गोपियों की बातें सुनने के बाद उद्धव जी का पूरा ज्ञान क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है, बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं गोपियाँ कितनी चतुराई के साथ, कितने अच्छे उदाहरणों के माध्यम से, कितनी वाकपटुता के साथ, कितनी चतुराई के साथ उद्धव जी की निर्गुण भक्ति की बातों को नकार देती है और सगुण भक्ति की बातें जो होती हैं यहाँ पर विजयी हो जाती हैं। गोपियाँ सगुण भक्ति की उपासक हैं और उद्धव जी उनको निर्गुण ब्रह्म की साधना करने का उपदेश देने के लिए आए हैं। गोपियों की कटाक्ष की बातें, उनकी चेतावनी सुनकर उद्धव ठगे से रह जाते हैं। जब गोपियाँ कहती हैं कि हमारी पूरी संवेदना है तुम्हारे प्रति, गोपियाँ उद्धव से पूरी संवेदना रखती हैं। वो कहती हैं कि हंसकर ये सारी बातें हमें बताना, खुश होकर बताना, हमसे नाराज़ नहीं होना कि हम कैसे सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन ये जो सवाल हैं हमारे मन में उठ रहे हैं, जब तुम निर्गुण साधना की बातें कर रहे हो तो हम तो इसको स्वीकार कर ही नहीं पा रहे, समझ ही नहीं पा रहे। उद्धव उनकी बातों को सुनकर अवाक हो जाते हैं, हक्के बक्के रह जाते हैं, हैरान हो जाते हैं। आगे बारहवां पद व्याख्या के लिए पूछा जाता है, कृष्ण के बिना प्रकृति भी उदास हो जाती है। यहाँ पर बहुत सुंदर वर्णन किया है और ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, बार बार परीक्षाओं में पूछा गया है। इन पदों को पढ़ने के बाद हम देख सकते हैं surdas जी को मनोविज्ञान का कितना गहरा ज्ञान था। वो छोटी छोटी बातों को, गोपियों के मन की छोटी छोटी बातों को, उद्धव के मन की छोटी छोटी बातों को कितनी चतुराई के साथ अपने पदों में यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं। इस पद के माध्यम से surdas जी बताने का प्रयास कर रहे हैं कि केवल नंद बाबा, यशोदा मैया, गोपियाँ, ब्रजवासी यही दुखी नहीं है, बल्कि वृंदावन और गोकुल की जो प्रकृति है, जो आसपास का वातावरण है, जो यमुना नदी है, जो बाग बगीचे हैं, जो गायें हैं, जो बाल ग्वाल हैं, वो पूरी तरह से उदास हो गए हैं। जब से भगवान श्री कृष्ण मथुरा गए हैं तब से उनकी हालत बहुत बुरी हो गई है। और यहाँ पर surdas जी कहते हैं, बिन गोपाल बैरिन भई कुंजे। कुंजे क्या होते हैं? बाग बगीचे। बैरिन यानी कि बैरी शत्रु हो गई है। यहाँ पर surdas जी कहते हैं कि बिना गोपाल के, बिना कान्हा के जो ये बाग बगीचे हैं ये शत्रु के समान लगते हैं। जब कान्हा हमारे साथ रहते थे तो यही बाग बगीचे बहुत ही मनोहर लगते थे, बहुत ही सुंदर लगते थे, मन को सुकून देने वाले लगते थे। बिन गोपाल, लेकिन गोपाल के जाने के बाद से इस वियोग की स्थिति में जो ये बाग बगीचे हैं, जो ये कुंज गलियां हैं, ये सभी क्या लगने लगे हैं? बैरी के समान, शत्रु के समान लगने लगे हैं। तब ये लता लगती अति शीतल, तभी जो लताएं हैं, तब ये लता लगती अति शीतल। जब भगवान श्री कृष्ण हमारे साथ होते थे, इन बाग बगीचों में हमारे साथ क्रीड़ाएं करते थे, बाल लीलाएं करते थे, गायों को चराते थे, गोपियों के साथ रास लीलाएं करते थे, तभी जो लताएं हैं, ये जो प्रकृति है, ये जो बाग बगीचे हैं, जो ये पेड़ पौधे हैं, बहुत ही शीतल लगते थे, मन को सुकून देने वाले लगते थे। अब भई विषम ज्वाल की पुंजे, और अब ये वियोग की स्थिति में ऐसे लग रहे हैं ज्वाल जैसे ज्वाला की लताएं बन गए हैं, अग्नि की लताएं बन गए हैं। ज्वाला की पुंजे, पुंजे क्या होता है? समूह होता है। अभी सारी जो लताएं हैं, अभी जो लताएं हैं ऐसे लगता है ये सारी अग्नि ज्वालाओं के समान हमें जला रही है, वियोग अग्नि में हमें जला रही है, हमारे मन को दुखी कर रही है। जब भगवान श्री कृष्ण हमारे साथ थे, उनके साथ बिताए हुए जो मधुर क्षण हैं वो बार बार इन सबको देखकर हमें याद आते रहते हैं। जब हम इनको देखते हैं तो अब ये हमें कष्ट पहुंचा रहे हैं, लेकिन जिस समय संयोग की स्थिति में थे, कान्हा हमारे साथ खेलते थे, इन बाग बगीचों में, इन लताओं के बीच में अपनी बाल क्रीड़ाएँ करते थे, तो हमारे मन को बहुत सुकून मिलता था। अब भई विषम ज्वाल की पुंजे, और अब ये सब अग्नि लताएं बन गई है, अग्नि की लताओं के समान हमें जला रही है।
वृथा बहती जमुना, वृथा होता है बेकार में, निरर्थक, बहती जमुना। और ये जमुना नदी जो है ये ऐसे लगता है बेकार में ही बह रही है। पहले यमुना की जो कलकल है, कलकल की जो ध्वनि है, इतनी मधुर लगती थी, मन को सुहाती थी जब भगवान श्री कृष्ण हमारे साथ होते थे। यमुना के किनारे पर बैठकर कान्हा जब बाल ग्वालों के साथ खेलते थे, मधुर मुरली बजाते थे, मधुर मुरली बजाते थे, गोपियों को छेड़ते थे, तो ये यमुना हमें बहुत ही सुहावनी लगती थी। वृथा बहती जमुना, अब तो ऐसे लगता है कि यमुना नदी वैसे ही बह रही है, बेकार में बह रही है। खग क्या होते हैं? पक्षी होते हैं। खग बोलत, और ये पक्षियों की जो मधुर तान है ये भी हमारे कानों को सुख देने वाली नहीं है। पहले जो पक्षी होते थे, यमुना के तट के वृक्षों पर बैठे हुए जो पक्षी होते थे, कलरव की ध्वनि करते थे, चहचहाते थे, तो बहुत ही मधुर संगीत उत्पन्न करते थे, हमारे कानों को बहुत सुकून देते थे, मन बहुत सुखी हो जाता था। लेकिन जब से कान्हा मथुरा गए हैं, वियोग की स्थिति में ये जो पक्षी हैं, ये जो बोल रहे हैं, ऐसे लगता है बेकार में ही बोल रहे हैं। बथा कमल फूले, तो यहाँ पर टाइपिंग एरर है, वृथा होना चाहिए। बेकार में ही जो कमल के फूल हैं वो खिल रहे हैं। संयोग की स्थिति में कमल के फूल जब खिलते थे, पूरे के पूरे वातावरण में अपनी खुशबू को महका देते थे और पूरा वातावरण आनंदित कर देने वाला हो जाता था। लेकिन अब तो ऐसे लगता है कमल के जो फूल हैं वो खिले हुए हैं और जो खुशबू फैला रहे हैं, कमल के फूल बेकार में ही खिल रहे हैं, बेकार में ही अपनी खुशबू को वातावरण में बिखेर रहे हैं। यानी कि सारा का सारा जो वातावरण है अब हमें दुख देने वाला है। वैसे भी ये मनोवैज्ञानिक सत्य है, जिससे हम प्रेम करते हैं, उसके साथ रहते हैं, छोटी से छोटी वस्तु भी हमें सुख देने वाली लगती है, आनंद देने वाली लगती है। जब उसी से हम बिछुड़ जाते हैं तो वही वस्तुएं बार बार रहकर हमें उस संयोग की स्थिति का याद दिलाती है और साथ में पीड़ा देने वाली होती है। ऐसा ही यहाँ पर ब्रजवासियों के साथ हो रहा है, गोपियों के साथ हो रहा है, ग्वाल बाल के साथ हो रहा है। जो चीज़ें कान्हा की उपस्थिति में बहुत ही सुकून देने वाली लगती थी, वही चीज़ें अब यहाँ पर खाने को दौड़ रही हैं, उनको पीड़ा पहुँचा रही है। अली गुंजे, अली यानी कि भंवरे, गुंजे यानी कि गुंजन कर रहे हैं, तो भंवरों की जो गुंजन है जो हमारे कानों को सुख देती थी, उनका जो मधुर स्वर है वो हमें सुकून देने वाला होता था, लेकिन अब वो हमारे कानों को पीड़ा पहुंचा रहा है। पवन पानी, जो शीतल पवन है, घन सागर, घन सागर क्या होता है? कपूर होता है। संजीवनी क्या होता है? चंदन होता है। और ये कपूर और चंदन का जो लेप है, दधिसुत, दधिसुत क्या होता है? चंद्रमा होता है। चंद्रमा की जो किरणें हैं, शीतल किरणें हैं, ये सभी आनंद देने वाली होती थी, सभी हमारे मन को भाने वाली होती थी। लेकिन अब स्थिति क्या हो गई है? भानु भई भुंजे, भानु भई भुंजे, लेकिन अब ये सारी वस्तुएं सूरज की गर्मी के समान हमें तपा रही है, हमें जला रही है। शीतल पवन अब शीतल नहीं लगती है, बल्कि जलाने वाली लगती है। जो कपूर और चंदन का लेप है वो शीतलता देता था, चंद्रमा की शीतल किरणें हमें शीतलता देती थी, हमें सुकून देती थी, लेकिन वो सभी अब सूर्य की तपती हुई किरणों के समान हमें जला रही है। विरह की अग्नि में यहाँ पर हम जल रहे हैं।
ए उद्धव कहियो माधव सो बिरह कदन करी मारत लुंजे। हे उद्धव, तुम जाकर कहना, माधव से कहना, कहना से कहना कि विरह की जो छुरी है, कदन क्या होता है, छुरी होती है जिससे पशुओं को काटा जाता है। कदन करी मारत लुंजे, लुंजे यानी कि अपंग, हमारे जो अंग हैं उनको अंग भंग करना, उनको अपंग बनाना। तुम्हारी विरह की जो अग्नि है वो धीरे धीरे कर कर छुरी के समान, जैसे एक पशु की बलि दी जाती है, धीरे धीरे उसको काटा जाता है, उसको पीड़ा दी जाती है, वैसे ही जो तुम्हारे विरह की अग्नि है वो उस छुरी के समान है जो हमें क्या कर रही है, हमें अपंग बना रही है, हमें बेसहारा बना रही है। हे उद्धव, भगवान श्री कृष्ण से जाकर कहना, अगर प्राण लेने ही हैं तो एक बार में ही हमारे प्राण क्यों नहीं हर लेते हो। ऐसे धीरे धीरे कर कर अपने दोबारा आने की आस हमारे मन में जगा कर क्यों हमें धीरे धीरे कर कर उस छुरी से हमारे शरीर को अपंग बना रहे हो। surdas प्रभु को मग जोवत, मग क्या होता है, रास्ता होता है, जोवत यानी कि देखना, अखियां भई बरन जो गुंजे। गुंजे क्या होता है, गुंजा नाम का एक फल होता है जो लाल रंग का होता है। तो आगे surdas जी कहते हैं जो ब्रजवासी हैं प्रभु को मग जोवत, कान्हा का रास्ता देखते देख, मथुरा से गोकुल की ओर आने वाला जो रास्ता है उसको देखते देखते उनकी जो अखियां हैं, बरन यानी कि उसका रंग कैसा हो गया है, गुंजा फल के समान लाल हो गया है। ब्रजवासियों की जो आंखें हैं वो मथुरा से आने वाले रास्ते की तरफ लगातार लगी रहती हैं और लगातार देखने की वजह से उनकी आंखों का रंग कैसा हो गया है, लाल हो गया है। जब आप मथुरा गए थे तो आपने कहा था कि आप वापस मिलने के लिए आएंगे, लेकिन इतना समय हो गया आपने हमारी सुध-बुध अभी तक नहीं ली है। आपने जो भी समय वृंदावन में बिताया था, आपने जो भी समय ब्रजभूमि में बिताया था, उसको याद कर करके हम जीवित हैं और साथ में आपकी विरह की जो अग्नि है वो धीरे धीरे करके हमें अपंग बना रही है, हमें मार रही है, हमें पीड़ा पहुंचा रही है। surdas जी ने बहुत ही मनोवैज्ञानिक ढंग से यहाँ पर बहुत ही सुंदर वर्णन किया है, प्रकृति के माध्यम से यहाँ पर बताने का प्रयास किया है कि भगवान श्री कृष्ण के बिना ब्रजवासी बहुत ही मायूस हो गए हैं, उदास हो गए हैं। ए उद्धव कहियो माधव सो, हे उद्धव माधव से जाकर कहना, कान्हा से जाकर कहना, विरह कदन, विरह रूपी कदन यानी कि छुरी से, रूपक अलंकार की छटा हम देख सकते हैं। विरह रूपी छुरी से धीरे धीरे कर कर तुम हमें लुंज बना रहे हो, अपंग बना रहे हो, एक बार में ही हमारे प्राण क्यों नहीं हर लेते हो। तो बहुत दुख में है, वियोग की स्थिति में है, वियोग का बहुत ही मार्मिक वर्णन यहाँ पर किया है, प्रकृति का उद्दीपन यहाँ पर किया है, ब्रज भाषा का बहुत सुंदर प्रयोग यहाँ पर किया गया है। आगे आप देख सकते हैं पद संख्या 16 से व्याख्या पूछी जाती है। गोपियों का उपालंब, उपालंब क्या होता है, उल्हाना देना, शिकायत करना, व्यंग करना और उनका वाक चातुर्य, बातचीत करने की जो कला है उसको यहाँ पर दिखाया गया है। राग घनाक्षरी यहाँ पर प्रयोग किया गया है। इस पद के माध्यम से surdas जी गोपियों के उपालंब को दिखाते हैं, साथ में उनकी वाणी की चतुराई को दिखाते हैं। गोपियां यहाँ पर कहती हैं उद्धव, हे उद्धव, उद्धव को संबोधित करते हुए कहती हैं, मन नहीं हाथ हमारे, हमारा जो मन है वो हमारे हाथ में नहीं है, हमारे पास नहीं है, हमारा मन तो कान्हा के पास है। जब वो मथुरा गए थे तभी वो हमारा मन लेकर चले गए थे, हमारे मन को लेकर चले गए थे, हमारे हृदय को लेकर चले गए थे। हमारा शरीर यहाँ पर जीवित है, लेकिन हमारा जो मन है वो तो उनके पास ही चला गया है, दिन रात उनके चरणों में ही लगा रहता है। अब तुम हमें किस मन से योग साधना की बातें करने का संदेश दे रहे हो? हमारा मन तो हमारे पास है ही नहीं। अगर मन होता तो हम तुम्हारी बातों को समझते, निर्गुण ब्रह्मा की भक्ति करने के लिए तैयार हो जाते। बहुत ही रुचि के साथ तुम ये संदेश लेकर आए हो, बहुत ही समझदारी के साथ तुम हमें समझा रहे हो, लेकिन हमारा मन तो हमारे पास है ही नहीं। मन नहीं हाथ हमारे। रथ चढ़ाए हरि संग गए, हमारा जो मन है वो रथ के ऊपर चढ़कर हरि के संग चला गया है। कहाँ चला गया है? ले मथुरा जबे सिधारे, जब से सिधारे हैं, जब से गोकुल से कान्हा मथुरा को गए, तब से कान्हा मथुरा को गए हैं, तब से जिस रथ के ऊपर वो चढ़कर गए हैं तभी से हमारा मन भी उनके साथ साथ चला गया है। नातरू कहा जोग हम छांडी अति रुचि के तुम लाए। नातरू यानी कि नहीं तो, कहा जोग हम छांड ही, हम तुम्हारी योग साधना की बातें कहाँ छोड़ते, हम उनको बहुत अच्छे से समझते, योग की बातों को हम समझते, उसको छोड़ते नहीं। अति रुचि के तुम लाए, इतनी रुचि के साथ, इतनी रुचि से, इतने मन से इस संदेश को तुम हमारे पास लेकर आए हो, लेकिन हमारा मन तो हमारे पास है ही नहीं। हम तो झकती श्याम की करनी, झकती यानी कि झक मारना, परेशान होना, झुंझलाना, गुस्सा करना। तो हम तो परेशान किससे हैं? श्याम की करनी, कान्हा ने जो हमारे साथ किया है, कान्हा जो वादा करके अभी मुकर गए हैं, तुम्हें संदेश देकर भेज दिया है, खुद हमसे मिलने नहीं आए हैं, हम तो उसके कारण झुंझला रहे हैं, उसके कारण परेशान हैं, पीड़ा में हैं। मन ले जोग पठायो, और खुद तो हमसे मिलने आए नहीं हैं और हमारा मन खुद लेकर चले गए हैं, और फिर योग साधना की बातों का संदेश तुम्हें देकर भेज दिया है। मन ले, मन तो लेकर चले गए हैं, जोग पठाए और फिर योग का संदेश भी हमें समझा रहे हैं। धजू मन अपनी हम पावे, तुमते होए तो होए। हे उद्धव, तुमते होए तो होए, हे उद्धव अगर तुम कर सकते हो तो तुम ऐसा करना जिससे, जिस तरीके से हम अपना मन दोबारा से प्राप्त कर लें। अगर हमें हमारा मन वापस मिल जाएगा तो हम तुम्हारी योग साधना की बातों को समझ पाएंगे। तो गोपियों की पीड़ा को यहाँ पर हम देख सकते हैं। यहाँ पर गोपियों के मन की पीड़ा को कितनी बारीकी से surdas जी ने दिखाया, कितने मनोवैज्ञानिक तरीके से छोटी-छोटी बातों को यहाँ पर समझाने का प्रयास किया है कि जिससे हम प्रेम करते हैं हमारा मन तो उसी में लगा रहता है, जिसकी हम भक्ति करते हैं हमारा मन तो उसके चरणों में लगा रहता है। अब और कोई मन हमारे पास दूसरा नहीं है जिससे हम दूसरी भक्ति कर सके। कितनी चतुराई से उद्धव को उल्हाना देती हैं, कितनी चतुराई से भगवान श्री कृष्ण से नाराज होकर किस तरीके से वो अपनी नाराजगी को जता रही है। तुम ते होए तो होए, हे उद्धव अगर तुम कर सकते हो, ऐसा कोई उपाय कर सकते हो जिससे हम अपने मन को दोबारा से प्राप्त कर लें।
जिससे हम अपने मन को दोबारा से प्राप्त कर ले। तो तुम ऐसा कोई उपाय बताओ ताकि हम तुम्हारी योग साधना की बातें सुन सकें, समझ सकें। सूर, surdas जी कहते हैं, शपथ हमें कोटि कोटि यानी कि करोड़ों करोड़ों बार हम शपथ खाते हैं, कसम खाकर कहते हैं, तिहारी कहो करेगी सोए, तुम जो कहोगे वैसा ही हम करेंगे, जैसा जैसा तुम हमें समझाओगे, जिस प्रकार की बातें तुम हमें बताओगे, उन सब बातों को मानेंगे, लेकिन हमारे मन को एक बार वापस हमें दिला दो, क्योंकि हमारा मन हमारे पास नहीं है। तो किस तरह से वो सीधे सीधे कटाक्ष कर रही हैं, उद्धव को समझाने का प्रयास कर रही हैं, केवल निर्गुण भक्ति से ही ईश्वर को प्राप्त नहीं किया जा सकता, सगुण भक्ति से भी सच्ची भक्ति की जा सकती है। और यहाँ पर भगवान की मूर्त हमारे मन में बसी हुई है, कोई भी दूसरी बात हमारे मन में बस नहीं सकती है। हमारा मन पूरी तरह से भगवान श्री कृष्ण के चरणों में समर्पित है, किसी और बात में वो अब लग नहीं सकता। अगर तुम कोई ऐसा उपाय कर सकते हो जिससे हमारा मन वापस मिल जाए तो हम तुम्हारी बातों के बारे में सोच सकते हैं, उनको समझने का प्रयास कर सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही चतुराई से, बहुत ही समझदारी से गोपियां यहाँ पर किस तरीके से बातें कर रही हैं। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं पद संख्या तेईस से व्याख्या पूछी जाती है। पिछले वीडियो में पहले ही पद में हमने देखा था कि यशोदा माँ देवकी को संदेश भेजती है और उस संदेश में अपने आप को धाई कहकर बुलाती है, पालन पोषण करने वाली दाई कहकर बुलाती है। और इस बात से कान्हा और बलराम दोनों बहुत नाराज हो जाते हैं और प्रेम पूर्वक गुस्सा करते हैं और ये सारी बातें वो उद्धव को संदेश के रूप में भेजते हैं। तो क्या बातें यशोदा मैया देवकी माँ से कहती है, कौन सा संदेश भेजती है, वो संदेश यहाँ पर दिया गया है। यशोदा का वचन यहाँ पर उद्धव को यशोदा माँ अपना संदेश देती है कि तुम मथुरा जाकर मेरा ये संदेश दे देना। राग सोरठा का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, यशोदा का देवकी को संदेश दिया गया है। और इस संदेश को पढ़कर कान्हा बहुत नाराज हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं कि यशोदा मैया को जब से पता चला है कि मैं उनका बेटा नहीं हूँ, मेरी वास्तविक माँ, मेरी जन्म मेरी जन्म देने वाली माँ देवकी है, तब से वो कितनी दुखी हैं, कितनी व्याकुल हैं और उनकी पीड़ा उनकी बातों से दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर यशोदा मैया कहती हैं, बहुत ही मार्मिक वर्णन किया गया है क्योंकि एक बच्चे को पाल पोस कर बड़ा करना और ये मानकर बड़ा करना कि वो बच्चा मेरा है, मैंने उसे जन्म दिया है, वो बहुत बड़ी बात होती है। और जब पता लगता है अचानक से एक क्षण भर में वो बच्चा पराया हो जाता है, कोई आकर कह देता है कि तुम तो इसकी माँ नहीं हो, इसकी माँ देवकी है, तो यशोदा पर क्या बीतती है हम यहाँ पर देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। संदेशो देवकी सो कहियो, हे उद्धव मेरा जो संदेश है वो देवकी तक पहुँचा देना, मेरी जो बातें हैं वो देवकी तक जरूर पहुँचा देना। हो तो धाई तिहारे सुत की, हो तो धाई तिहारे सुत की, धाई क्या होती है? पालन पोषण करने वाली दाई। हो यानी कि मैं तो, मैं तो तिहारे तुम्हारे सुत यानी बेटे की, हे देवकी मैं तो तुम्हारे बेटे की पालन पोषण करने वाली दाई के समान हूँ। कृपा करत ही रहियो, तुम मेरे ऊपर कृपा करते रहना, तुमने बहुत बड़ा उपकार मुझ पर किया है, अपने बेटे को मुझे सौंप दिया है, मैं तो उसका पालन पोषण करने वाली दाई मात्र हूँ, तो मुझ पर अपनी कृपा हमेशा बनाए रखना, मुझे उसके हाल चाल बताते रहना।
उबटन तेल और तातो जल देखत ही भजी जाते हैं। और यहाँ पर यशोदा मैया कहती है कि मैंने उसको इतना बड़ा किया है, पाल पोस कर बड़ा किया है, तो उसकी हर छोटी छोटी बातों को मैं जानती हूँ। उसको क्या पसंद है, कब खाना पसंद है, क्या खाना पसंद है, कैसे नहाना पसंद है, क्या उसकी रुचिकर बातें हैं, क्या उसको पसंद नहीं है, वो सारी बातें मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। हालांकि तुम उसकी माँ हो, जन्म देने वाली माँ हो, मुझसे बढ़कर हो, तुम सब कुछ जानती हो अपने बेटे के बारे में, लेकिन मेरा ये मन मान नहीं रहा है। मुझे लगता है कि मेरा बेटा इतने दिनों तक मेरे साथ रहा है, छोटी छोटी बातों का मैंने ध्यान रखा है, कान्हा इतने दिनों तक मेरे साथ रहा है, उसकी छोटी छोटी बातों को मैं पहचान गई हूँ और दिन रात मुझे उसकी चिंता लगी रहती है कि कहीं अच्छे से वो वहाँ पर खा रहा है कि नहीं खा रहा। तो यहाँ पर एक माँ के मन की व्यथा है जो कितनी बारीकी से surdas जी ने पकड़कर यहाँ पर वर्णन किया है। और वैसे भी अगर वास्तविक जीवन से जोड़कर देखना चाहें तो हम देख सकते हैं हमारे घर में हम कितने स्वच्छंद रहते हैं, कितने आराम से रहते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, जहाँ चाहें जो चाहें कुछ कर सकते हैं। दूसरों के घर में जाते हैं तो हम बहुत तौर तरीकों के साथ रहते हैं। अगर खाना बहुत अच्छा बना है, अगर किसी के घर में जाकर हम खाना भी मांगते हैं तो बहुत ही संकोच होता है, वो बात नहीं रहती। हालांकि हम मांग लेते हैं लेकिन वो बात नहीं रहती जो अपने घर में रहती है। यहाँ पर यशोदा मैया उद्धव के माध्यम से देवकी को संदेश देती है कि उबटन तेल और तातो जल, ताता जल क्या होता है, गर्म पानी को देखकर, उबटन को देखकर, तेल को देखकर और गर्म पानी को देखकर जब मैं उनको रखती थी आंगन में तो मेरा जो लाल है, कान्हा है, वो समझ जाता था, बहुत ही समझदार था कि मैया अब मुझे नहलाने वाली है, स्नान करवाने वाली है, और वो भागकर चले जाते थे। देखत ही भजी जाते, देखते ही भागकर चले जाते थे, यानी कि उनको नहलाना बहुत ही मुश्किल काम था, बहुत मना कर, मान मनुहार कर कर उनको नहलाया जाता था। जोई जोई मांगत सोई सोई देती, और जो जो वो मुझसे मांगते थे वो वो लाकर मैं उसे दे देती थी। एक बार तो मुझसे हट कर बैठे थे, मैया मैं तो चंद खिलौना ले हूँ। एक बार तो मुझसे हट कर बैठे थे, मैया मैं तो चंद खिलौना ले हूँ। करम करम करी नहाते, और धीरे धीरे मनाकर, धीरे धीरे फुसलाकर एक तरीके से मैं उसको क्या करती थी, स्नान करवाती थी। तुम तो टेव जानती ही हवे, हे देवकी तुम तो जानती ही होगी, टेव क्या होता है, उपाय, तुम तो सारे तरीके जानती ही होगी, तुम तो इसकी वास्तविक माँ हो, जन्म देने वाली माँ हो, माँ का हृदय तो अलग ही होता है। तऊ मोही कहीं आवे, तऊ मोही कहीं आवे, लेकिन फिर भी मेरे मन में जो बातें हैं वो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ, अपने मन की बातों को मैं तुम्हारे साथ साझा करना चाहती हूँ। प्रातः उठत मेरे लाल लड़ेते ही माखन रोटी भावे। प्रातः उठते ही, सुबह सुबह उठते ही मेरे लाल को, मेरे कान्हा को, प्रातः उठत मेरे लाल लड़ते ही माखन रोटी भावे। मेरे लाडले को, मेरे दुलारे को, मेरे लाल को सुबह सुबह उठते ही माखन रोटी भावे। मक्खन रोटी बहुत अच्छी लगती थी। सुबह सुबह वो मक्खन रोटी खाता था, खुश होकर खाता था, उससे उसका पेट भर जाता था।
अब ये सूर मोही निसी बासर बड़ो रहत जिए सोच। surdas जी कहते हैं कि अब मुझे निसी बासर, निसी क्या होती है? रात्रि बासर यानी कि दिन, दिन रात मुझे यही बात सोच यानी कि यही चिंता सताती रहती है। जिए यानी कि मन में यही चिंता लगी रहती है कि मेरा बेटा संकोच के कारण माखन रोटी खाता है कि नहीं, उसका पेट भरता है कि नहीं, अच्छे से स्नान करता है कि नहीं। अब मेरे अलग लड़ेत लालन हवे है करत संकोच। और मेरा जो लाडला है, लड़ेत क्या होते हैं? लाडला दुलारा। मेरा जो लाडला है, मेरा दुलारा है, जो कहना है, अब कहीं संकोच तो नहीं करता है। हे देवकी, तुम उसके मन की बात को जान लेना, मैं तुम्हें संदेश भेज रही हूँ, इस संदेश को पढ़कर उसके मन की बात को समझ लेना कि उसको माखन रोटी बहुत अच्छी लगती है। हे देवकी, मेरा कहना माखन रोटी बहुत चाव से खाता है। कहीं वहाँ के राजमहलों के जो भोग हैं उनको खाकर उसका मन संकोच के कारण माखन रोटी नहीं मांगता होगा, कहीं उसका पेट भरा नहीं हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। यशोदा माँ को सच्चाई पता तो लग गई है, लेकिन जो व्यथा है, जो पीड़ा है, वो स्वीकार नहीं कर पा रही है। वो अभी भी उसका मन कान्हा में ही लगा हुआ है और वो देवकी को संदेश भिजवाती है। कहीं ना कहीं उसके मन में जो पीड़ा है, किस तरीके से वो अपने आप को ना चाहते हुए भी दाई कहकर बुलाती है। तो यहाँ पर बहुत ही मार्मिक वर्णन किया है। एक माँ के हृदय का इतना सूक्ष्म चित्रण यहाँ पर surdas जी ही कर सकते हैं। यहाँ पर आप अंतिम पद देख सकते हैं, पद संख्या 26। कुल 26 पद दिए गए हैं जिसमें केवल 10 पदों की व्याख्या पूछी जाती है। कृष्ण की स्वीकारोक्ति यानी जैसी हालत ब्रजवासियों की है, जैसी हालत यशोदा की है, नंद बाबा की है, वैसी ही हालत यहाँ पर कान्हा की है। कान्हा उद्धव के सामने अपने मन की पीड़ा को व्यक्त करते हैं और बताते हैं। कृष्ण का वचन उद्धव के प्रति वो बता रहे हैं। राग घनाक्षरी का यहाँ पर प्रयोग किया गया है कि जैसी हालत ब्रजवासियों की है वैसी ही हालत मेरी है। मेरा मन कोई पत्थर का मन नहीं है। मैं यहाँ मथुरा में आ तो गया हूँ, राजनीति की बातें सीख गया हूँ। यहाँ पर बहुत सारे राजनीतिक कार्य मुझे करने पड़ते हैं, राजकुमार के रूप में बहुत सारे कार्य मुझे निभाने पड़ते हैं, लेकिन मेरा मन आज भी गोकुल में ही रमा हुआ है। मेरा मन आज भी नंद बाबा मैया यशोदा को याद करता है, ग्वाल बालों को याद करता है, वहाँ की गायों को याद करता है, वहाँ की प्रकृति को याद करता है, यमुना को याद करता है, बाग बगीचों को याद करता है। अपने मन की पीड़ा को उद्धव के सामने अभिव्यक्त करते हैं। उद्धव, हे उद्धव, मोहि ब्रज बिसरत नाही। केवल गोपियां ही नहीं, केवल ब्रजवासी ही नहीं, मेरे मन से भी ब्रज को मैं आज तक भुला नहीं पाया हूँ। मैं भी उनको पूरी तरह से नहीं भुला पाया हूँ। हालांकि मैं यहाँ पर राजकाज के कामों में व्यस्त हो गया हूँ, मुझे इतना समय नहीं मिल रहा है कि मैं ब्रजभूमि वापस जाऊँ, उनसे मुलाकात करूँ, लेकिन मेरा मन आज भी ब्रज को याद करता है, मैं उसे भुला नहीं पाया हूँ। गोपियों को लगता है कि मैं उनको भूल गया हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। हंस सुता की सुंदरी कगरी। हंस सुता यहाँ पर किसके लिए प्रयोग किया गया है? यमुना नदी के लिए। यमुना नदी के किनारे पर, यमुना नदी का जो सुंदर किनारा है, कगरी क्या होता है? किनारा। यमुना नदी के किनारे पर बैठकर मैं ग्वाल बालों के साथ खेलता था, गायें चराता था, यमुना के जल में मैं स्नान करता था। यमुना के साथ मेरा बहुत पुराना संबंध रहा है। बचपन से यमुना के किनारे बैठकर मुझे आनंद की प्राप्ति हुई है।
अरु कुंजन की छाई, अरु यानी कि और कुंजन यानी कि बाग बगीचों की, पेड़ों की जो छाया है वो आज भी मुझे याद आती है, मैं भूला नहीं हूँ, मेरे मन में आज भी उनकी मधुर स्मृति विराजमान है। वे सुरभि, वो गायें, गोकुल की जो गायें हैं उनको मैं भुला नहीं पाया हूँ। वे बछ दोहनी, वे बछड़े, उनके जो बछड़े हैं, दोहनी यानी कि उनका दूध जब दुहा जाता था। खरीक क्या होता है? गौशाला, दुहावन जाही, खरीक दुहावन जाही। और गौशाला में जब वो दुहने के लिए जाती थी, गौशाला में जो वो क्रीड़ाएं करती थी, वो आज भी मेरे मन में समाई हुई हैं, आज भी मैं उनको भुला नहीं पाया। ग्वाल बाल सब करत कुलाहल, ग्वाल बाल जो कुलाहल करते थे, जो मेरे साथ खेलते थे, आज भी मेरी यादों में समाये हुए हैं। ग्वाल बालों के साथ जो कोलाहल करते थे, जो खेलते थे हम, नाचत गही गही बाही, जो नाचते थे, पकड़ पकड़ कर मेरी बाहों को क्या करते थे, नाचते थे। जो समय मैंने अपने मित्रों के साथ, बाल ग्वालों के साथ बिताया है, वो समय आज भी मुझे याद आता है। ये मथुरा कंचन की नगरी मनी मुक्ता हल जाही। ये मथुरा कंचन की नगरी, सोने की नगरी है। ये मथुरा जो नगरी है सोने की नगरी, यहाँ पर सारे सुख सुविधाएं हैं, सारे वैभव हैं, सारे भोग विलास हैं, धन दौलत का अंबार यहाँ पर लगा हुआ है, हर प्रकार का ऐश्वर्य यहाँ पर है। ये सोने की नगरी कहलाती है। मनी मुक्ताफल जाही, यहाँ पर अनेक प्रकार के हीरे जवाहरात हैं, मोती हैं, अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं हैं, वस्त्र हैं, आभूषण हैं, ऐश्वर्य हैं, दास दासियाँ हैं, अनेक प्रकार की सेवाएं मेरी होती हैं। लेकिन जो सुख मुझे ब्रजभूमि में मिला, ब्रजवासियों के साथ मिला, वो मुझे यहाँ पर नहीं मिल पाया है। जब ही सुरती, सुरती क्या होता है? याद। जब ही सुरती आवती, जब इन सब बातों की मुझे याद आती है, जब इनका स्मरण हो आता है, वा सुख की जिए उमंगत, और मन में एक उमंग उठती है, एक टीस सी उठती है, एक पीड़ा सी उठती है कि वो सारा जो सुख है, सारा वैभव है, जो ब्रजवासियों के साथ मैंने समय बिताया था, वो कहाँ चला गया। जिए उमंगत तनु नाही, तनु यानी कि शरीर में, नाही यानी कि नहीं रहती, सुध बुध नहीं रहती। और जब भी मुझे वो याद सताती है तो मेरा मन बेसुध हो जाता है, मेरे शरीर में जान नहीं रहती, मैं बहुत ही बेसुध हो जाता हूँ। अनगन भांति करी बहु लीला जसुदा नंद निबाही। अनगन यानी कि अनगिनत रूप से अनेक मैंने बाल लीलाएं की हैं, बाल क्रीड़ाएं की हैं, शरारतें की हैं, गोपियों का माखन चुराया है, गोपियों को सताया है। मैया यशोदा के पास बहुत सारी मेरी शिकायतें आती थी। अनेक भांति, अनगन भांति करी बहु लीला, बहुत सारी लीलाएं मैंने वहाँ पर की। जसोदा नंद निबाही, और नंद बाबा और यशोदा मैया ने उनका पूरा निभा किया है, उन्होंने कभी मुझ पर गुस्सा नहीं किया, बहुत ही प्रेम भाव से मुझे बड़ा किया है। मैया यशोदा और नंद बाबा ने प्रेम का, वात्सल्य का नाता पूरी तरह से निभाया है। surdas प्रभु रहे मौन हवे। surdas जी कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण मौन हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, ये कही कही पछता और ये सारी बातें याद करते करते पश्चाताप करने लगते हैं कि कितना सुंदर समय मैंने उन सब के बीच में बिताया था। निस्वार्थ भाव से उन्होंने अपना प्रेम मुझ पर लुटाया था, नंद बाबा और यशोदा मैया ने अपना वात्सल्य मुझ पर लुटाया था, और अब वो सारी बातें मेरे पास नहीं हैं। ये सभी मेरी यादों में समाये हुए हैं, इनको आज भी मैं भुला नहीं पाया। तो ऐसा नहीं है कि ब्रजवासी ही मुझे याद करते हैं, ऐसा नहीं है गोपियाँ ही मुझे याद करती हैं। मैं भी अपने ब्रज को, नंद बाबा को, यशोदा मैया को, गोपियों को, बाल ग्वाल को, वहाँ की प्रकृति को, सबको बहुत याद करता हूँ।
और ये जो मेरा दुख है, इसको मैं किसी के सामने प्रकट भी नहीं कर सकता। गोपियाँ तो अपनी बात को हक से जता सकती हैं कि उनके मन में मैं समाया हुआ हूँ, लेकिन मथुरा में ये सारी बातें मैं बता भी नहीं सकता, खुल के मैं जता भी नहीं सकता। मेरी विरह की जो पीड़ा है वो गोपियों से भी अधिक है। मेरी विरह की जो पीड़ा है वो गोपियों से भी अधिक है। गोपियों को लगता है कि मैं उनको भूल गया, ब्रजवासियों को लगता है मैं उनको भूल गया, लेकिन ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के मन की व्यथा को दिखाया गया है। बहुत ही सुंदर शब्दों में surdas जी ने मनोवैज्ञानिक तरीके से एक एक छोटी छोटी बात को, एक एक हरकत को यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया गया है। इस पद में भगवान श्री कृष्ण की विरह व्यथा को, उनके मन की पीड़ा का बहुत ही मार्मिक वर्णन यहाँ पर surdas जी ने किया है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी और नई जानकारी के साथ दूसरे वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर अपनी परीक्षा की तैयारियां करते रहिए। आपकी परीक्षाएं आने ही वाली हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं। परीक्षा आसान आने वाली हैं और साथ में आपकी परीक्षाएं अच्छी ही होंगी। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।